आप सब का सुँआगत है आपका अपना चैनल ऑल इन वन सैवनिट इचश फर दोस्तो आज मैं आपको सिखांगी घर पे आसानी से मलाई से किस तरह से घी निकाले जाती है यह बहुत आसान तरीका है दोस्तों आप बहुत सारी तरीके से तरीके से घी बना सकते हैं पर यह जो तरीका है बिल्कुल आसान तरीका है हम मलाई से एक डम डायरेक्ली बहुत आसान इसे बहुत ही कम बक्त में बहुत अच्छी कॉंटिदी तो चली दोस्तों हम सुरू करते हैं और हाँ दोस्तों वीडियो देवने से पहले आप लोग प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा और अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर शाहिए और आपको कुछ बोलना है इसके बारे में अगर आपको अच चली यह जलाया हमने चुला एक नॉन्स्टिकी पैन भी हम लोग घी बनाएं ताकि यह जलेना और बहुत जल्दी और आसाली से बनाएं तो पहले हम पैन को थोड़ा सा गरम होने देंगे हीट होने देंगे फिर आगे का प्रोसेस में आपको बता दो मिनट तो दोस्तों एक पर चेक कर लिजेगा कि थोड़ा मतलब यह तपने लगे लगे कि हाँ थोड़ा गरम है तो उस पर हम क्या करेंगे सिंपल एक ही स्टेप यह आपको अपना जो दूद से निकाली हुई मलाई एक हपती की जो मलाई होती है वह आपको जमा रखना है फ्रेज में रखना है घी देखें दोस्तों इसको सीधे कड़ाय में आपको डालना है और दोस्तों आपको इसको लगातार हिलाते रहना है ताकि यह मीचे जल जाए आपको लगातार इसको चलाते रहना है इस तरह से आपको इसको मेल्ट करते रहना है और हिलाते रहना है ताकि यह अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए और धिरी दिरे पकने भी लगेगा और आप इस बात का ध्यान रखेंगा दोस्तों कि धार किनारे पे जो लगा है मलाई वो जल न जाए तो हमेशा किनारों से है और धीरे-धीरे चलाते रहना है जेखिएगा कुछी वक्त में आपका घी आपके सामने आपको दिख जाएगा चले हमारा दूद की जो यह मलाई थी यह पिखल गई अब यह धीरे-धीरे बॉयल्ड होने लेंगे और कुछी पल में आपको इसके उपर घी दिखी देखिया इस तरह चलाती रहना दोस्तों आपको अगर चलाना बंद करतेंगे तो इस पर चलने की जलने का डर हैगा यह जो पिनारे पर है और जल जाएगा हाला कि यह नॉन स्रीकी पायन है तो खतरा फुड़ा कम है आपके पास अब नॉर्मल कणाई है दोस्तों तो आपको रेगुलर चलाते रहना है ताकि यह जलेना किनारों से भी बरबर हिलाते रहना है उसको और इसी तरह से दोस्तों देखिए अब आपको उपर दिखेगा कि दोस्तों चलाती रहना है उसको चलाती रहना है बाधना यह जलना जाये बहुत अच्छी तरीके से अच्छी कांडी को घी बन के त्यार हो जाती है आपके पास और यह जोंग होती है तो आप देखिए दोस्तों यह जब बन के त्यार होगा तो इतना अच्छा उस्तर वाइट कलर में होगा कि आपको परजार जैसे तीला कलर थोड़ा ब्राउन लेज रहता है वह नहीं वैसा नहीं है बिल्कुल सफेद की बन के यह त्यार होगा किनारे से किनारे पे जल ना जाए उस पर ध्यान देना और इसको बराबर चलाते देना दोस्तों कहीं जल जाएगा और आपको जलने नहीं देना इसको बरबर लाते रहना है आपको अच्छा रिजन्ट दिखेगा आपको दिखने दोस्तों दिखिए इसके ऊपर बबल्स ऐसे आरा और घी ठोड़े बहुत दिखने लगे आपको शायर दिखने लगे आपको किनारे में घी विख रहेगा अगरे दोस्तों कि यह करने तो यह हमारा ही रेडि है हम घैस ऑफ करते कर दोस्तों है दोस्तों के बाद जब ठोड़ा सा टैंपरेशिस का कम हो जाएगा हम दोस्तों इसको आपको छांगर विबताएंगे कि इसी कैसा बना दोस्तों बस दो मिनाट कर लेते हैं थोड़ेगे देखिए दोस्तों यह आपको ठिख रहा होगा कैसे वाइट सफेद आपका घी बनके हमारा त्यार है चलिए अभी थोड़ी दो मिनट में आपको यह जी चान कर आपको बताऊंगी कि कैसे बना है कि दोस्तों बाट कर लें नहीं चलिए दोस्तों आप हम इसको छान के दिखाते हैं वह कि किस तरीके से घी बना हो चलिए हम लोग छानना सुरू करते हैं देखिए दोस्तों पिल्कुल टांस्परेट और एकितम वाइट खीवन के जाया रहते हैं अब जो दोस्तों यह खोवा बना हुआ है तो हम क्या करेंगे एक छोटे जो पच्चे हुई घीज में है इसको हम इस तरह के से दबा के धीरे धीरे ताकि इसको नीचे ना आए और प्रेस करते रहेंगे और हम इसको शारा घी निचोड़ लेंगे दोस्तों मैंने बताया था वीडियो की स्टार्टिंग में कि आपको इस खोवा को इस्तेमाल हम बत कुझा नहीं है हम चाहें तो इसको किसी भी मिठाई में अब को मिठाई में जा आपको महिंने को दूस्तों से ताहिए इसको हमारे आने ये घी दिखाती हूं देखिए ये घी बिल्कुल तयार है भी दोस्तों तम वाइट पाणी ऐसा आपको तंस्परेड घी मेरा बन के तयार है दोस्तों तो देखा रोस्तों किसमी आसानी से मैंने ये घी रेडी किया है अब आप भी इसको एक बार प्लीज ट्राय करना और मेरे मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए घैने बात ऊस्तों टोस्तों